सो, दोस्तों जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं Bajaj Finserv EMI card हम किस तरीके से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बना सकते हैं। एंड दोस्तों आप किसी भी स्टोर पे, जैसे कि दोस्तों आपका ऑनलाइन स्टोर हो गया या ऑफलाइन स्टोर, कहीं पर भी दोस्तों आप उसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मेरा जो कार्ड है दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है कार्ड डिटेल ऐड, यहाँ पर जो है मैंने कुछ चीज़ों को ब्लर किया हुआ दोस्तों। एंड यहाँ पर कार्ड डिटेल जो है हमारा एक्टिवेट बता रहा है। एंड यहाँ पर टोटल लिमिट की बात करें दोस्तों तो मुझे यहाँ पर लिमिट मिला हुआ है एक लाख छब्बीस हज़ार। एंड यहाँ पर दोस्तों मैंने जो है कुछ यहाँ पर मैंने खर्च किया हुआ था और उसको मैंने यहाँ पर सारा रिपेमेंट कर दिया है, तो यहाँ पर मेरा टोटल लिमिट यहाँ पर आ चुका है एक लाख छब्बीस हज़ार जो आपके सामने है। तो इस वीडियो में आज मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस तरीके से मैंने बनाया था दोस्तों और आप किस तरीके से बना सकते हैं। बेहद ही आसानी से दोस्तों आप Bajaj Finserv EMI card बना सकते हैं। आपको बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। तो पूरा प्रोसेस जानेंगे इस वीडियो में, लाइव मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यूट्यूब पे दोस्तों अभी आपको काफ़ी वीडियो देखने को मिलेगा जिसमें आपको बताया जाता है कि आप इस तरीके से Bajaj Finserv EMI card बना सकते हैं, उस तरीके से बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों काफ़ी लोग यहाँ पर जो है कंप्यूटर पे बताते हैं, लैपटॉप पे बताते हैं, मोबाइल पे आपको कोई नहीं बताता। मैं मोबाइल का प्रोसेस बताऊंगा तो बस ध्यान से देखना और वीडियो को दबा के शेयर करना आप लोग से रिक्वेस्ट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है दोस्तों काफ़ी लोग यहाँ पर जो है प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, बाई करना चाहते हैं कोई भी सामान, एंड पैसे की वजह से दोस्तों वो लोग जो है सामान नहीं खरीद पाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके व्हाट्सअप में, फेसबुक में, जहां पर भी दोस्तों आपके पास होगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि दोस्तों हर लोगों के पास ये वीडियो पहुँच सके। ठीक है, आप लोग से बस इतना ही रिक्वेस्ट है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मुझे प्यारा सा कमेंट करना। चलिए शुरू करते हैं और आपको पूरा प्रोसेस दिखाते हैं अप्लाई करने का। एंड उसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम ब्राउजर पे आज दोस्तों आ चुके हैं, मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे। आपको भी दोस्तों मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे आना है सिंपली से, जैसे कि यहाँ पर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ दोस्तों, मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे आ चुका हूँ। एंड यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको क्या टाइप करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है Bajaj फिनसर्व। ठीक है, चलिए यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ। ये तो दोस्तों डायरेक्ट आप सर्च कर सकते हैं Bajaj EMI network card. And यहाँ पर दोस्तों जैसे Bajaj EMI network card लिख के सर्च करते हैं, आपके सामने दोस्तों इस तरीके का पेज आ जाएगा। ठीक है, ध्यान से देखना, थोड़ा सा यहाँ पर जो है लाइट का प्रॉब्लम है दोस्तों, इशू चल रहा है, जिसके कारण यहाँ पर जो है कैमरे में थोड़ा बहुत फोकस में यहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा है। मैं इसको प्रॉब्लम उम्मीद करता हूँ इसको मैं ठीक कर पाऊँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है ये प्रॉब्लम हो रहा है। चलिए ठीक हो चुका है। एंड यहाँ पर दोस्तों पहले पहला जो वेबसाइट आपके सामने निकल करके आएगा, देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों Bajaj EMI network card instant card. तो आपको दोस्तों इस पेज पे क्लिक करना होगा। इसका लिंक मैं डायरेक्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, प्रोवाइड करा दूंगा। और मैंने टेलीग्राम चैनल का भी लिंक आपको डाल दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डायरेक्ट आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, जैसे कि दोस्तों आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। एंड इस तरीके का दोस्तों आपके सामने इस इंटरफेस आएगा। एंड यहाँ पर आपको परमिशन मांगेगा, इसको आपको अलाउ कर देना है, सारे परमिशन को दोस्तों अलाउ कर देना है। एंड यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है दोस्तों। एंड यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर क्या क्या है, इनका जो है प्रोसेसिंग वगैरह है, क्या इनका जो है हिडन चार्जेस वगैरह क्या क्या है, वो मैं सारा चीज आपको कवर कर दूँ। एंड यहाँ पर दोस्तों कार्ड देख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट दोस्तों डिजिटल प्रोसेस है, आपको तुरंत यहीं पर दोस्तों अप्रूवल हो जाएगा कार्ड। एंड यहाँ पर दोस्तों अप्रूव होने में आपको 30 सेकंड का टाइम लगेगा। एंड उसके बाद आप यहाँ से दोस्तों स्मार्टफोन, एलईडी एंड यहाँ पर दोस्तों आप काफ़ी तरीके का सामान प्रोडक्ट आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। ऑनलाइन की बात करें दोस्तों तो आप ऑनलाइन कहीं पर भी दोस्तों अमेजन एंड फ्लिपकार्ट एंड यहाँ पर इन सारे वेबसाइट के अंदर दोस्तों शॉपिंग कर सकते हैं। एंड आप ऑफलाइन में दोस्तों आप किसी Bajaj के स्टोर पे भी शॉपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है एंड आपको यहाँ पर गेट नाउ में क्लिक करना है। चलिए मोबाइल नंबर डाल के गेट नाउ में क्लिक करते हैं। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट करेंगे। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ आपको बेसिक डिटेल डालना होगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों Bajaj का Bajaj कार्ड बनाने से पहले यहाँ पर आपको अपना फुल नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना है दोस्तों, पैन कार्ड का नंबर डालना है। एंड यहाँ पर दोस्तों जहाँ पर अभी आप रह रहे हैं, जिस एड्रेस में अभी आप रहते हैं उसका पिन कोड डालेंगे नीचे। एंड यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। आप जिसका कार्ड बना रहे हैं, जिसका कार्ड बन रहा है दोस्तों, ठीक है, जिसका कार्ड आप बना रहे हैं वो, वो जिसका कार्ड बना रहे हैं आप वो मेल है या फीमेल है, ये आपसे दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो अगर वो मेल होगा तो मेल डालेंगे, फीमेल होगा तो फीमेल डालेंगे। एंड उसके बाद हम प्रोसीड करेंगे। चलिए मैं सारा डिटेल डाल के प्रोसीड कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने जो भी आपका ऑफर रहेगा वो आपको इधर शो कर देगा। जैसे कि दोस्तों हमारे केस में जो है हमें एक लाख पैंतीस हजार का दोस्तों यहाँ पर जो है जिनका मैं कार्ड अभी बना रहा हूँ एक लाख पैंतीस हजार का इनका ऑफर आया है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्रोसीड में क्लिक करेंगे। ध्यान से देखना, पूरा प्रोसेस लाइव दिखा रहा हूँ। चलिए मैं प्रोसीड में, उसके बाद दोस्तों जैसे हम प्रोसीड में क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करना होगा। तो आधार कार्ड को दोस्तों वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है, सिक्योरिटी कोड डालना है और आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा और यहाँ से ये वेरीफाई कर लेगा। लेकिन यहाँ पर काफी लोगों के मन में सवाल रहता है कि सर हमारे आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, तो क्या हम ऐसे में किस तरीके से बना पाएंगे। तो आपके लिए भी मैं ऑप्शंस बताऊंगा। पहले मैं यहाँ चलिए सेंड ओटीपी में क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरीके का सक्सेसफुल एक गोटेड का ऑप्शन आएगा, गोटेड में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपका लिमिट टोटल बताया जा रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों हमें बताया जा रहा है कि हम इस लिमिट को कहाँ कहाँ पर यूज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हम देख सकते हैं यहाँ पर Bajaj के दोस्तों पार्टनर स्टोर में कर सकते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों Bajaj यहाँ पर जो है आ, किसी भी स्टोर में कर सकते हैं। एंड यहाँ पर Bajaj पार्टनर ऑनलाइन स्टोर में यूज कर सकते हैं। एंड आप अदर कहीं पर भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा पाँच सौ तीस रुपए का, या जो भी आपको पेमेंट आए ये समय समय के साथ अपडेट होता रहता है दोस्तों, पेमेंट कम बेसी होता रहता है। उसके बाद आपको पे नाउ के ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है, आपका कार्ड दोस्तों बन के एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आप ऑनलाइन कहीं पर भी शॉपिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर काफी लोगों के मन में है कि सर हमें इस तरीके का ऑप्शंस नहीं आ रहा है। तो अगर आपको इस तरीके का ऑप्शंस नहीं आ रहा है दोस्तों तो आपको कहीं पर भी दोस्तों गलती से पेमेंट नहीं करना है। आपको दोस्तों डायरेक्ट आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लेकर के जाना है Bajaj के स्टोर पर, और वहां पर दोस्तों आपको जाकर के डायरेक्ट कार्ड बनवाना है, ऑनलाइन मत बनाना। अगर इस तरीके का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो, अगर ऑप्शन आ रहा है तो आप इसी तरीके से बना सकते हैं जो प्रोसेस मैंने इस वीडियो में कवर किया।
उम्मीद करते हैं आप सभी को जानकारी अच्छा लगा दोस्तों। तो वीडियो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो दोस्तों। जय हिंद।